स्वागत है आपका India ki Baat में। मैं Abhisar Sharma, मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh. और आज जो तीन मुद्दे मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं वो कुछ इस तरह से हैं। मुद्दा नंबर एक, तेजस्वी और नीतीश से मिले राहुल, क्या विपक्ष अपनी एकता को लेकर गंभीर दिखाई देता है? मुद्दा नंबर दो, आखिर तमाम जो दंगा करने वाले पकड़े जाने वाले लोग हैं वो BJP या उसकी सहयोगी संस्थाओं से ही क्यों जुड़े हैं? और मुद्दा नंबर तीन, प्रधानमंत्री गए टाइगर रिजर्व में और उनके महिमा मंडन की तमाम हदों को पार कर दिया भाजपा प्रचार तंत्र और गोदी मीडिया ने। मगर शुरुआत दोस्तों हम करना चाहेंगे विपक्ष की एकता से। जैसे कि आप जानते हैं कि तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी से मिले। यही नहीं, नीतीश बाद में अरविंद केजरीवाल से भी मिले। नीतीश ने अपनी तरफ से एक पेशकश की, वन सीट वन कैंडिडेट, यानी हर सीट में भारतीय जनता पार्टी का जो मुकाबला हो उसमें विपक्ष की तरफ से एक कैंडिडेट हो। बड़ा प्रश्न, क्या विपक्ष अब एकता को लेकर गंभीर है या बहुत देरी हो चुकी है? इस मुद्दे का क्या है पंच? शुरुआत करते हैं भाषा से।
अभिसार, मेरा बिल्कुल स्पष्ट मानना है कि ये बिल्कुल सही समय उठाया गया कदम है, क्योंकि विपक्ष को अब 2023 में ये लगने लग गया है कि अब साथ नहीं आए तो बाद में साथ आने लायक वो स्थिति बचेगी नहीं। यह उनके सर्वाइवल की बात है और जिस तरह से जिन मुद्दों पर चर्चा हुई है, कंक्रीट मुद्दों पर चर्चा हुई है, मुझे लगता है कि वही भारतीय लोकतंत्र को जो बचाने की लड़ाई चल रही है उसमें विपक्ष को एक सॉलिड विकल्प के तौर पर पेश करेगी। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ विपक्ष को अपनी विश्वसनीयता कायम करनी होगी। सिर्फ एक चेहरे के जरिए प्रधानमंत्री मोदी का मुकाबला असंभव है। चार या पांच चेहरे मंच पर होने चाहिए, नीतियां स्पष्ट होनी चाहिए और ये जो नीतियां हैं इसको लेकर जो भी कदम उठाने हैं वो त्वरित होने चाहिए ताकि जनता के सामने सीधा विकल्प मौजूद हो। Urmilesh जी, क्या इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए, मैं समझता हूं कि जो इनिशिएटिव लिया गया है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, हिस्टोरिकल है, इसमें कोई दो राय नहीं है। एक उम्मीदवार और एक सीट का जो फार्मूला है, मुझे याद है कि 2019 में भी इसकी इसको लेकर डिस्कशन हो रहा था, यहाँ तक कि शरद पवार ने भी इसको सजेस्ट किया था। लेकिन मेरा ये मानना है कि हिंदी हार्टलैंड में ये फार्मूला बहुत उचित होगा। कई ऐसे स्टेट्स हैं जहां पर डाइवर्सिटी होनी चाहिए, इससे डिफरेंट फार्मूला अडॉप्ट किया जाना चाहिए जिससे आसानी से आप ज़्यादा से ज़्यादा सीटें विपक्ष की झोली में डाल सकें।
Urmilesh जी, 1977 और कुछ हद तक उन्नीस सौ नवासी में भी इस फॉर्मूले पर जो है काम हुआ था और दोनों ही वक्त सत्ताधारी पार्टी जो है वो हार गई थी, यानी Congress हार गई थी। मगर हम ये भी जानते हैं कि दोनों ही वक्त सरकारों का क्या हश्र हुआ। तो क्या महज एक सीट एक कैंडिडेट ही काफी है, या फिर जनता के सामने आपको यह प्रमाणित करना होगा कि सत्ता में आने के बाद भी जनता की सेवा को लेकर आपके पास कोई ब्लूप्रिंट है, आप एक साथ एक मंच पर बने रहेंगे, सिर्फ व्यक्तिगत हितों की वजह से आप उस मंच पर नहीं आए हैं, आपने ये कुनबा नहीं खड़ा कर दिया है।
देखिए, बहुत अच्छा सवाल है और मैं समझता हूँ कि अभी तक जितनी हमारी याददाश्त काम कर रही है उसमें बेहतर गठबंधन की सरकार या मोर्चेबंदी होने के बाद जो सरकार बनी उसमें सबसे बेहतर सरकार 2004 की है, यूपीए वन की है।
हम्म।
क्यों है? क्योंकि गवर्नेंस का एक एजेंडा लेकर के उस सरकार ने शपथ ग्रहण किया और बाकायदा मुझे अच्छी तरह याद है, मैं उस पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद था, डॉक्टर मनमोहन सिंह के घर पे जो हुई थी और जिसमें या सोनिया गांधी या मनमोहन सिंह के घर पे हुई थी, ठीक से याद नहीं आ रहा है, जिसमें सारे दलों के नेता एजेंडे के साथ आए थे, सबने साइन किया था। तो अगर मेरा मानना है कि मौजूदा दौर में विपक्ष को नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी की पार्टी के विरुद्ध एक ऑल्टरनेटिव मीनिंगफुल बिल्ड करना है तो सिर्फ नेता न दिखाएं बल्कि ठोस एजेंडे के साथ।
हम्म। नहीं नहीं
आप कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बात कर
हाँ, कॉमन मिनिमम
नहीं नहीं,
रहे हैं, कॉमन मिनिमम
प्रोग्राम और
मगर नीतियों नहीं,
प्रोग्राम था।
नेता,
क्या सिर्फ नीतियों की बात थी या कहीं ऐसा तो नहीं है कि सरकारें सिर्फ Congress या BJP ही चला सकती हैं, नेतृत्व तो उनका होना जरूरी होगा। 2004 में बेशक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम था, मगर Congress वाज लीडिंग इट,
मैं मैं थोड़ा सा इस
क्योंकि हमारे सामने यूनाइटेड फ्रंट की गवर्नमेंट की भी मिसाल है।
नहीं मैं थोड़ा सा मैं थोड़ा सा इसमें संशोधन करना चाहूंगा।
हम्म।
मैं ये मानता हूं कि जो बड़ी पार्टी इमर्ज करती है इलेक्शन इलेक्शन के बाद, जो भी बड़ी पार्टी, अगर उसका नेता आगे आता है प्रधानमंत्री पद के लिए या नेता पद के लिए, तो वो ज्यादा वायबल होता है।
हम्म। हम्म। ठीक है, ठीक है।
लेकिन परिस्थितिजन्य जो भी जो भी स्थितियां परिस्थितियां बने उसके मुतल्लिक होना चाहिए।
हाँ। हाँ।
जैसे उदाहरण के तौर पे 2004 में जो लेफ्ट ब्लॉक था, लगभग छप्पन सीटें थीं, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर पद के लिए क्लेम नहीं किया, लेकिन they were the cementing force in the alliance.
हम्म। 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 ठीक है, भाषा भाषा भाषा, मगर क्या आपको नहीं लगता है कि जब विपक्ष साथ में आता है, अब वैसे ही उनकी तुलना कौरवों से की जाने लगी है, त्वरित हमला BJP का ये होता है, मीडिया भी उसी मुद्दे को उठाता है, मीडिया इस मुद्दे को नहीं उठाता है कि भाई नीतीश कुमार क्या कोशिशें कर रहे हैं, तमाम चीजें, कौरव वाले मुद्दे को।
और देखिए जी, हम्म, हाँ जी, हम्म,
मैं कुछ और कहता हूं, ये तो मौका मिल जाएगा ना प्रधानमंत्री को कि एक अकेला सब पर भारी, देखो ये लोग सब मेरे पीछे पड़ गए हैं, रुदाली, ये वो, विक्टिम कार्ड, वो सब शुरू हो जाएगा फिर से।
एक अकेला सब पे भारी, सारे लोगों ने शेर को घेर लिया है। हाँ हाँ, शुरू होने नहीं, शुरू हो ही चुका है, संसद के भीतर वो कर चुके हैं और अब तमाम जगहों पे वो जाके ये निश्चित तौर पर इस पर प्ले करेंगे।
हम्म।
लेकिन मुझे लगता है ये रुदाली या ये विक्टिम कार्ड उनका चलेगा, चलता रहेगा। और मुझे लगता है 2024 में हम सब जानते हैं कि उनके पास कार्ड्स और खेलने के लिए हैं, राम मंदिर है, अभी जी ट्वेंटी इसी साल होना है, मदर ऑफ डेमोक्रेसी की बात है। लेकिन जो बुनियादी चीज यहाँ पर आई है कि एक कैंडिडेट की बात है, एक सीट पर एक कैंडिडेट की जो बात आई है कि विपक्ष की तरफ से साझा उम्मीदवार हो, मुझे लगता है ये कम से कम एक दूसरे ढंग का मैसेज देगा कि एक जो वोट काटने वाली बातें थी उनके बारे में हम कैसे सोचते हैं, और दूसरा नीतीश कुमार के ऊपर देखिए एक मुलाकात हुई और हमला जिस तेजी से हुआ है, तो मुझे लगता है ये भी एक बेचैनी है, क्योंकि वो भी जानते हैं कि अनगिनत राज्यों में, और उसमें मैं उत्तर भारत को शामिल करके बोल रही हूं, कि वहां पर विपक्ष पूरी तरह से गायब नहीं है।
हम्म। हम्म।
आप Congress की लीडरशिप हो, कितनी है, कहां है, वो अलग बात है, लेकिन वहां पर अभी भी अगर इस तरह का अलायंस बनता है, गठबंधन बनता है, जो मुद्दा आधारित है, जो विकल्प देने की स्थिति में है, और मुझे लगता है आज की तारीख में जो कल बैठक हुई है उसमें बहुत साफ उन्होंने अपने एजेंडे भी कर दिए हैं।
ठीक है।
धीरे धीरे एजेंडे साफ हो रहे हैं, क्योंकि इसको आप स्टालिन वाली मीटिंग से जोड़ के देखिए, स्टालिन ने भी एक बैठक की जिसमें तमाम लोग गए थे, इससे पहले तेलंगाना में जो बैठक हुई वो भी गए, तो ये एक अकेली बैठक नहीं है आ, इस क्रम में।
हम्म। हम्म। ठीक है। अब Urmilesh जी, देखिए, विपक्ष को यह भी समझना पड़ेगा कि आपका जो मुकाबला किससे है। आपका मुकाबला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, जो निर्विवादित तौर पर देश के सबसे लोकप्रिय राजनेता हैं, और उन्हें ताकत मिलता है कट्टर राष्ट्रवाद और उग्र हिंदुत्व का भी, ठीक है। तो कहीं ना कहीं विपक्ष को इसके मुकाबले में नीतियां लानी पड़ेंगी जो जनता में रेजोनेट करेंगी। मसलन मैं आपको दो मिसाल देता हूं। जातीय जनगणना से जो स्थिति पैदा हुई है, जिसकी सुगबुगाहट तमिलनाडु में भी है, Bihar में भी है, और दूसरी तरफ एक चीज की चर्चा जो बहुत ज्यादा नहीं हो रही है, राइट टू हेल्थ को लेकर जो अशोक गहलोत ने अपनी तरह से पेशकश की है, क्या ये नीतियां रेजोनेट हो सकती है जनता में बड़े पैमाने पर, और क्या वो कट्टर राष्ट्रवाद जैसे मुद्दे जो हैं या उग्र हिंदुत्व वाले मुद्दे जो हैं, इनका मुकाबला कर पाएंगे?
देखिए, मेरा ये अंदाज है और मेरे मेरा ये मानना है अपने अनुभव के आधार पर कि एक नेता एक पार्टी का शासन, जो एक आवाज़ आती है भारतीय जनता पार्टी की अंतरात्मा से कि वही सबसे बड़ा शासन है, तो इसको विपक्ष को कैंपेन में अपने ये जरूर करना चाहिए कि भाई ये तो राजा और प्रजा वाला है, कि एक राजा और समूची जनता जो है प्रजा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर इस मिथ को और इस तरह का जो एक बनाया गया है मीडिया के जरिए पूरा का पूरा एक विचार लोगों में कि मोदी जी मोदी जी मोदी जी, इसके अलावा कोई नहीं, तो ये राजा प्रजा वाला है।
हम्म।
अगर आज ही, आज से ही, मतलब हमेशा कैंपेन ये करता रहे सारा का सारा अपोजिशन कि हम डाइवर्सिटी चाहते हैं, हम हम सामूहिकता चाहते हैं नेतृत्व में, और हम प्रजा का तंत्र चाहते हैं, हम जनता का तंत्र चाहते हैं, एक राजा का तंत्र नहीं चाहते हैं, पहली बात। दूसरी बात, आपकी बात से सहमत मैं हूं कि जाति जनगणना जिसको स्टालिन ने उठाया था, इस मुद्दे को व्यापक समाज की, माने समाज का व्यापक जो हिस्सा है वो इसके न केवल पक्ष में है बल्कि इमोशनली इससे अटैच्ड है।
हम्म। हम्म।
तो हिंदुत्व की जो काट है, इस तरह का इमोशनल अपील वाला जो मुद्दा है वो उसकी काट बन सकता है।
हम्म।
दूसरा, राइट टू हेल्थ जो आप कह रहे हैं, इसको इससे भागती है भारतीय जनता पार्टी हमेशा, क्योंकि वो प्राइवेटाइजेशन की समर्थक है।
हम्म।
वो कहीं से भी पब्लिक सेक्टर में एजुकेशन को और हेल्थ को नहीं रहने देना चाहती। प्राइवेट।
यानी कि यानी कि एक तरह से इन तमाम मुद्दों पर घेरा जाए। हम जो बात कर रहे हैं विपक्ष का साथ आने को लेकर भाषा, विपक्ष जो साथ आ रही है वो एक और वजह है कि जिस तरह से जांच एजेंसीज के जरिए टारगेट किया जा रहा है।
जी।
संजय सिंह आम आदमी पार्टी के सांसद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, जो खौफनाक मिसालें सामने उभर कर आई हैं ईडी के टॉर्चर की, जिसकी जिक्र उन्होंने किया है कि एक आदमी के पर्दे फट गए और बार-बार दबाव डाला जा रहा था कि आप राजनीतिक व्यक्ति का नाम लो, अमूमन व्यक्ति का नाम लो। हकीकत यह भी है कि भाई वही जांच एजेंसीज के टॉर्चर की वजह से भी विपक्ष सामने आया है, मगर यह चीज तो BJP इस तौर से भी पेश कर सकती है ना, देखो सारे भ्रष्टाचारी एक साथ मिल गए।
देखिए, मैं जी नहीं पेश कर नहीं सकती है, पेश कर रही है।
हम्म, कर रही है मतलब, हाँ।
मोदी जी ने उसमें लीड लिए कि सारे भ्रष्टाचारी एक साथ गए, सीबीआई वाली जो बैठक थी। लेकिन मैं दूसरी बात यहाँ कहना चाहती हूँ अभिसार, एक बात बहुत साफ दिखाई दे रही है भारतीय लोकतंत्र में कि ये जो दबिश एजेंसियां हैं मोदी जी की, ये दरअसल विपक्षी एकता के सीमेंटिंग फोर्स बन रही है। आप देखिए कि तमाम वे लोग, तमाम वे पार्टियां, यहां मैं नाम लेके कहूंगी तेलंगाना की आप पार्टी का देखिए जिक्र, जो एक कोशिश कर रहे थे कि अलग ब्लॉक बनेंगे, बाकी लोगों के साथ नहीं चलेंगे। आम आदमी पार्टी जिसके बारे में कल नीतीश कुमार बात कर रहे हैं, ये सारे लोग इसलिए साथ आ रहे हैं क्योंकि इनको ये लग गया, यहां तक कि तृणमूल Congress जिसको तमाम तरह की आपत्तियां हैं, लेकिन हमने देखा कि सदन के भीतर वे सब साथ आए।
हम्म
क्यों?
हम्म
क्योंकि उनको लग रहा है कि आज नहीं आए तो सबको अकेले अकेले करके मारा जाएगा, पकड़ा जाएगा।
ठीक है,
तो मुझे लग रहा है कि इस समय विपक्षी एकता के पीछे ये सारा जो एक पूरा प्रचार तंत्र चल रहा है, दबिश एजेंसियों का तंत्र चल रहा है, वह एक कैटलिस्ट है, वो जोड़ रहा है इनको।
हम्म कैटलिस्ट है, ठीक है। चलिए अब हम रुख करना चाहेंगे आज के दूसरे मुद्दे का, और दूसरा मुद्दा क्या है? इस हफ्ते दो घटनाएं हुई। पहला, Bihar पुलिस ने अपनी जांच में यह बात साझा की कि किस तरह से नालंदा जिला में एक बजरंग दल का जो प्रमुख था कुंदन कुमार, उसने व्हाट्सएप के जरिए दुष्प्रचार के जरिए दंगे फैलाए। उसी तरह से Hindu Mahasabha के चार लोगों को गिरफ्तार किया जाता है उत्तर प्रदेश में। वो गोकशी करवा रहे थे, आरोप मुसलमानों पर होता, दंगा करवाना। और समर्थन किसको मिलता है, किसका मिलता है? उत्तर प्रदेश में बेशक रहा होगा, मगर यह ना भूलें कि किस तरह से तमिलनाडु में एक दुष्प्रचार फैलाया गया कि भाई बिहारी मजदूरों को मार दिया गया, और उस दुष्प्रचार के पीछे भी भाजपा का हाथ। तो आज हम सवाल ये यहां पर खड़ा कर रहे हैं कि BJP और उसकी सहयोगी संस्थाएं आखिर दंगे भड़काने को लेकर क्यों दिखाई देती हैं? क्या है इस मुद्दे का पंच, Urmilesh जी?
देखिए, जिसको ये हिंदुत्व फोर्सेस कहा कहा जाता है या आनुषंगिक संगठन कहा जाता है, दरअसल ये देश विरोधी ऐसी शक्तियाँ हैं जो हमारे नेशनलिज्म को, हमारे ह्यूमनिज्म को, हमारी डेमोक्रेसी को डैमेज कर रहे हैं। और ऐसी स्थिति में एक पूरा परसेप्शन जनता के बीच में जो बनाया गया है स्टेट एजेंसीज के द्वारा और मीडिया के द्वारा, उसको चेंज करने की जरूरत है कि these are the anti national, ये देश के खिलाफ हैं और ये तभी बन सकता है जब सारे लोग मिलकर कैंपेन करें, क्योंकि और कोई विकल्प नहीं है। मीडिया बहुत स्ट्रांग है, स्टेट एजेंसीज बहुत स्ट्रांग है, इनको काउंटर करने के लिए कैंपेन जरूरी है।
भाषा, क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभी सर, मुझे तो बिल्कुल दूसरी तस्वीर दिखाई दे रही है। ये जो तमाम वाक़े आपने आ, कोट किए अभी, इनमें एक बात साफ है कि भाजपा और मोदी सरकार को ये लगने लग गया कि ये तमाम लोग जो उसके ही पैदा किए हुए हैं कहीं ना कहीं हाथ से बाहर जा रहे हैं। वरना आप देखिए काजल हिंदुस्तानी, जिनको खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फॉलो करते हैं सोशल मीडिया में, उनकी गिरफ्तारी होती है। और तो और पांचजन्य के खिलाफ मुरादाबाद पुलिस ट्वीट करती है कि वह खबर गलत चला रहे हैं। यानी ये जो नफरत वाला है उसमें चाबी जितनी भरी जाती है उतना ही आगे जा सकते हैं। जहां पे हाथ से बाहर जाने लगता है वहां पर इस तरह की कार्रवाइयां, इस तरह के नाम पब्लिक डोमेन में पुलिस के जरिए हमारे सामने आते हैं। अभी सर, इस पे क्या है आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि भारतीय जनता पार्टी के पास ना दो चीजों का, जिसे कहते हैं ना, कॉकटेल है। एक तरफ इस तरह की घटना है जिसका जिक्र मैंने आपके सामने किया। BJP को लगता है कि जब ऐसी घटनाएं होती हैं तो पब्लिक परसेप्शन में, जनता के नजरिए में उसकी लोकप्रियता बढ़ती है, जो कितना बड़ा दुर्भाग्य है। और दूसरी तरफ साल के अंत में राम मंदिर के कपाट खुलने को लेकर गतिविधियां शुरू हो जाएंगी। ये दो चीज जब मिल जाएंगी तो भाजपा के पास जीत का एक अभेद्य मंत्र मिल जाएगा। उसे ऐसा लगता है, जो अपने आप में कितने दुर्भाग्य की बात है, क्योंकि ये हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम को डर, खौफ और अराजकता जैसे शब्दों से जोड़ रहे हैं। कितना बड़ा दुर्भाग्य है। तो चर्चा करना चाहेंगे हम इसकी। आप सोचिए, भाषा, मुसलमानों से नफरत तो एक अलग बात है। ये जो मिसाल है जहां Hindu Mahasabha के ही जो लोग थे उन्होंने गाय की हत्या करवाई, यानी कि यह मुद्दा मुसलमानों से नफरत का नहीं है। यह मुद्दा यह बात प्रमाणित करता है कि आप चाहते हो यह समाज एक कांस्टेंट स्टेट ऑफ फियर में लगातार बनी रहे, नफरत बनी रहे, और इसी नफरत में आप फल फूल सकते हो। मुद्दा सिर्फ मुसलमानों से नफरत का नहीं है। आप चाहते हो समाज हमेशा अराजकता में बनी रहे और इसी अराजकता में आप अपना स्वर्ग ढूंढते हो। कितना बड़ा ये दुर्भाग्य है इस देश का।
और देखिए कि सारा का सारा टूल किट, क्योंकि मुझे लगता है कि जिस तरह से Bihar को जलाया गया, उसके बाद झारखंड भी जला, आप सारा सारा टूल किट उठा के देखिए, तकरीबन एक ढंग का है।
हम्म।
और मुझे लगता है जिस तरह से ये जो गौकशी का मामला आ, सामने आया और इसमें खुद पुलिस को कार्रवाई करनी पड़ी, ध्यान दीजिए, हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि चाहे काजल हिंदुस्तानी की गिरफ्तारी हो गुजरात में या फिर ये दोनों मामले, गौकशी का मामला छोटा मोटा नहीं, और ये पूरा साबित करता है कि वे चाहते हैं दरअसल कि हिंदू नौजवान सिर्फ और सिर्फ दंगा भड़काऊ मशीन में तब्दील हो जाएं।
हम्म। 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 हम्म।
वे चाहते हैं कि उनका भविष्य, जो देश का भविष्य है, वो इसी तरह से नफरत फैलाता रहे। अगर आप उठा के देखिए, जो Bihar से खबर आई है कि व्हाट्सएप ग्रुप में जिसमें 500 लोग हैं, किस तरह से वो डिजाइन कर रहे हैं, किस तरह से वो तय कर रहे हैं कि यहां हमला करना है, उसको यहां पहुंचना है।
हम्म। ठीक है, ठीक है। और और इसी से जुड़ा मेरा सवाल है Urmilesh जी, इसका जिक्र अभी भी किया।
तो
Bihar में क्या हुआ था मैं अपने दर्शकों को बता देता हूं कि Bihar पुलिस कुंदन कुमार नाम के एक शख्स को गिरफ्तार करती है। वो एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाता है जिसमें चार सौ छप्पन सदस्य होते हैं और उस व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए दुष्प्रचार फैलाया जाता है, दंगों में तब्दील हो जाता है। इत्तेफाकन बिल्कुल यही मॉडल दिल्ली के दंगों में था। कपिल मिश्रा आता है, आपको याद होगा, पुलिस उसके साथ खड़ी होती है कि आज तो ट्रंप है, हम जा रहे हैं, कल आप भी हमें नहीं रोक पाओगे। इंडियन एक्सप्रेस की मैं रिपोर्ट नहीं भूला हूं जिसमें पता चला था कि इसके ठीक बाद व्हाट्सएप ग्रुप्स बने दोनों तरफ से, उसमें दुष्प्रचार फैला और फिर नतीजा आपके सामने, सत्तर लोगों की मौत। ये जो व्हाट्सएप टूल किट है ये हर बार होता है, बार बार दोहराया जाता है, बार बार सफल होता है और इसकी काट जांच एजेंसीज को देनी पड़ेगी।
देखिए, ये जो व्हाट्सएप के जरिए जो जहर का पूरा का पूरा जो एक तंत्र जो स्थापित किया गया है, इसकी क्या काट है मैं नहीं बता पाऊंगा अभी, मेरे दिमाग में कोई इसका वो नहीं है जब तक कि सारे लोग मिलकर इस पर कोई सोचे नहीं।
हम्म हम्म
लेकिन एक बात जरूर हो सकती है कि स्टेट एजेंसीज को सरकारी निर्देशों के तहत काम करने की जो संस्कृति स्टेट एजेंसीज की बन रही है, स्थापित हो रही है, उसको अगर आप ब्रेक करते हैं और फिर से लाते हैं संविधान की तरफ उसको, यानी जो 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 संविधान के प्रति उसका कमिटमेंट है उधर अगर सारी की सारी एजेंसी आ जाती हैं, तब मैं समझता हूं कि व्हाट्सएप पर जो जहर फैलाया जा रहा है उसको रोक
क्या आपको उम्मीद
नहीं,
सकते हैं।
है, आपको उम्मीद है जिस तरह से Hindu Mahasabha के चार लोगों को गिरफ्तार किया यूपी पुलिस ने, काजल हिंदुस्तानी पर एक्शन किया गुजरात पुलिस ने, यहां से एक उम्मीद बनती है या एक फ्रैंकनस्टीन मॉन्स्टर पैदा हो गया है जो अब भाजपा के हाथ में भी नहीं है?
सिर्फ
देखिए, अभी लेटेस्ट एक वीडियो चल रहा है और Twitter पर भी है, Facebook पर है, हर जगह चल रहा है।
हम्म हम्म
आ, एक ऐसी इस एक ऐसे स्टेट में जहां Congress पार्टी का शासन है, बहुत स्ट्रांग शासन है, बहुत बहुमत उनके पास है, मैं छत्तीसगढ़ की बात कर रहा हूं, वहां पर एक कट्टरपंथी हिंदुत्ववादी संगठन जो है खुलेआम शपथ दिला रहा है लोगों को कि वो माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो लोग हैं उनके उनके व्यापार पर, उनके साथ एक्सचेंज करने पर, उनके साथ किसी भी तरह का सौदा करने पर हम बैन कराते हैं और उनको आइसोलेट किया।
बिल्कुल, हम्म
संकल्प लेता हूं या लेती हूं।
भैया।
कि पूर्ण रूप से गैर हिंदू, चाहे वो मुस्लिम हो या ईसाई हो, किसी भी प्रकार का व्यापारिक लेन देन नहीं करेंगे।
अब मेरा यह कहना है कि ये ऐसी घटना है जिस पर स्टेट को तत्काल रिएक्ट करना चाहिए था एंटी नेशनल एक्टिविटीज के तौर पे।
हम्म हम्म हम्म
आप यहाँ पर लिखने पर एंटी नेशनलिस्ट एंटी नेशनल एक्टिविटी घोषित करते हैं जो आपको पसंद नहीं है, जबकि वो डेमोक्रेटिक होता है राइटिंग, वो कॉन्स्टिट्यूशनल होता है, ये एंटी
यानी कि यानी कि Congress
लेकिन
कॉन्स्टिट्यूशन है।
यानी कि Congress भी हाथी के दांत खाने के कुछ दिखाने कुछ और क्योंकि वोट्स चाहिए इसलिए नहीं होगा।
हाँ लेकिन
मगर मेरा बड़ा प्रश्न यहाँ पर बिल्कुल हाँ।
नहीं, अखबारों ने, एक सेकंड अभिसार, आपको मैंने जानकारी अभी ली, पता चला कि छत्तीसगढ़ के लोकल अखबारों में यह खबर ही नहीं है, इसको हिंदू ने छापा है।
हम्म हम्म। यानी कि खौफ सीधा दिल्ली से आ रहा है भाषा।
जी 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 हम्म
मगर कहीं ना कहीं भाजपा को ये बात समझनी पड़ेगी। देखिए Congress की मजबूरी हम देख रहे हैं। हम ये भी देखते हैं कि वो धीरेन्द्र शास्त्री के सामने भी सिर झुकाते हैं।
जी वोट चाहिए और बता दिया गया कि हिंदू ऐसे ही वोट देते हैं,
क्यों? क्योंकि उन्हें वोट चाहिए साहब। उसी तरह से हाँ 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 बिल्कुल ये सोच बना ये दंगाई सोच बना रहे हैं हिंदू की।
बना रहे हैं। हम्म हम्म
मगर मैं कुछ और कह रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी को समझना पड़ेगा। आपने चले दो बार एक्शन लिया जिसका ज़िक्र हम अब कर भी रहे हैं। मगर आप शमशान कब्रिस्तान अगर देश को तब्दील कर दोगे तो उस पर राज करके आपको क्या हासिल होगा?
नहीं देखिए, और दूसरी बात है अभिसार की जो एक्शन हुआ वो तो हुआ, लेकिन देखिए जो फेक न्यूज की बात मैं यहाँ इसलिए करूँगी क्योंकि हम मीडिया संस्थान हैं।
हम्म
Modi जी तमाम कानून में परिवर्तन करके फेक न्यूज के बारे में पीआईबी और बाकी एक एस्टैब्लिशमेंट कर रहे हैं। RSS का मुख्य पत्र पांचजन्य फर्जी खबर छापता है, एक मुसलमान और हिंदू के बारे में पूरी तरह से फर्जी खबर है।
हम्म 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 पूरी तरह से जी।
इससे पहले वो गुजरात में ऐसी फर्जी खबर छापते हैं। आयरनी देखिए, आयरनी
नहीं वैसे मैं एक बात बता दूँ अपने दर्शकों को जिस Twitter हैंडल का आप ज़िक्र कर रहे हैं ई पांचजन्य उनकी तमाम खबरें ऐसी होती हैं भाषा।
जी जी नहीं मैं कह रही हूँ नहीं नहीं सिर्फ नहीं नहीं सिर्फ ये नहीं, मैं कह रही हूँ कि वो तो है।
भड़काऊ हिंदू मुस्लिम यही होती हैं।
आयरनी देखिए कि उसका खंडन पुलिस को करना पड़ रहा है। मुरादाबाद पुलिस कहती है कि ये फर्जी खबर है। गुजरात में गुजरात के मंत्री को, भाजपा के मंत्री को कहना पड़ता है कि ऐसी कोई घटना हमारे अपार्टमेंट में नहीं हुई है, कोई नफरती।
हम्म
तो ये याद दिलाता है कोरोना का समय।
हम्म
आप भूले नहीं, और मुझे लगता है दर्शकों को भी याद रखना चाहिए कि कोरोना के समय मुसलमानों के खिलाफ नफरत इतनी ज्यादा फैलाने की आ गई थी ये पूरा तंत्र कि सरकार को और पुलिस को बाकायदा ट्वीट करना पड़ा था ये फर्जी खबरें। तो मुझे ये भी लगता है अभिसार, दो चीजें हो सकती हैं।
हम्म
जैसे राजा सिंह को बढ़त मिल रही है, क्योंकि ये लोग ये भी दिखाने की कोशिश करते हैं कि जैसे ही दबिश होती है, जैसे ही पीछे इनके पुलिस आती है, राजा सिंह हो, काजल हिंदुस्तानी, इनकी फैन फॉलोइंग और ज्यादा उग्र होती है।
हम्म हम्म हम्म
तो एक तरफ तो ये चाहते हैं कि जो फैन फॉलोइंग है वो लगातार उग्र होती जाए, लगातार नफरत आती जाए, और वहां पे भी वो विक्टिम कार्ड खेलते रहे।
ठीक है। और बिल्कुल और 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 ठीक है।
और दूसरी तरफ उन्हें लगता है कि चाबी थोड़ी सी देनी जरूरी है ताकि संदेश जाए।
और इन्हें Urmilesh जी इन्हें समर्थन मिलता है इनके पालतू मीडिया का क्योंकि देखिए इन्होंने जो तमाम पत्रकार हैं वो दंगाई पत्रकार हैं, किसी पे पुलिस केस दर्ज है, कोई मजार जिहाद पर शो करता है, आ, कोई झूठ बोलता है, और ये तमाम चीजें हमें दिखाई देती हैं। मगर बड़ा प्रश्न ये, क्या आपको लगता है कि अगर प्रधानमंत्री या अमित शाह साफ गोही से इन मुद्दों पर स्पष्टता से बयान दें तो क्या इस पर काबू जो पाया जा सकता है, या प्रधानमंत्री दो नाव पर सवार होकर दोनों का फायदा उठाना चाहते हैं, ऐसा कुछ है?
देखिए, मैं समझता हूं कि मौजूदा सरकार जो है इसी पर निर्भर है। वो कतई भारत को संवैधानिक मूल्यों के हिसाब से नहीं चलाना चाहती। वो कतई नहीं चाहती है कि ये जहर का फैलता हुआ जो ये सैलाब है ये रुके। आप क्या सोचते हैं कि शासन में जो बैठे लोग हैं वो भारत को एक मधुर, एक स्वीट रिलेशनशिप वाली जो सोसाइटी है, पोएटिक रिलेशन वाली सोसाइटी है, उस रूप में देखना चाहते हैं? बिल्कुल नहीं। ये कटुता से ही चाहते हैं कि उनका शासन चलता रहे, क्योंकि उनको लगता है कि कटुता के बगैर वो शासन नहीं कर सकते, पहली बात। और दूसरी बात, एक चीज़ मैं उठाना चाहूँगा कि देखिए, जहां तक मीडिया का प्रश्न है, मैं बार बार ये कहता हूं कि मौजूदा जो मीडिया में काम करने वाले लोग हैं, इनके पास मीडिया का प्रोफेशनलिज्म भी नहीं है, बिल्कुल नहीं है। They don't know what is the journalism. ये जो नई जनरेशन आई है, इनके लिए जर्नलिज्म का कोई अर्थ ही नहीं है।
नहीं, वैसे मैं मैं एक भूल सुधार कर दूं, आप जो मीडिया की प्रोफेशनलिज्म और नई जनरेशन की बात कर रहे हैं ना, जो तमाम दंगाई पत्रकार हैं सर, वो मेरे और भाषा की सीनियरिटी और शायद आपकी सीनियरिटी वाले लोग हैं ये सब। ये जितने भी दंगाई हैं, ये जितने भी चाटुकार हैं, ये जितने भी लोग हैं, सब आपके और हमारे सीनियरिटी वाले हैं।
हालांकि अब अब, अब आपको मैं इसका जवाब दूं एक लाइन में, कृपया।
हाँ हाँ हाँ, ये जो नए पत्रकार हैं, मैं एक बात
नहीं नहीं
ये वे ये वे
बता दूं, ये नए पत्र
क्योंकि हाँ।
जानते हैं कि वे ये बात वो जानते हैं कि जो वो कर रहे हैं वो प्रोफेशनलिज्म नहीं है, वो बेईमान है।
नहीं नहीं हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन मैं ये एक्सपेक्ट करता था कि जो नई जनरेशन के लोग हैं वो चैलेंज करें न्यूज रूम में अपने बॉसेस को
नहीं होगा, मैं बताता हूं क्यों नहीं होगा।
नहीं
कि तुम
नहीं सुनिए
नहीं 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 नहीं।
गलत सिखा रहे हो हमें, तुम गलत करा रहे हो हमसे।
सुनिए, मैं आपको बताता हूं क्यों नहीं नहीं नहीं, मैं आपको बताता हूं Urmilesh जी, चैलेंज क्यों नहीं होगा। मैं इनकी मानसिकता आपको बताता हूं क्या होता है। ये जो नए जनरेशन के पत्रकार आए हैं ना, ये ट्रोल से कम नहीं, हालांकि सीनियर जर्नलिस्ट भी ट्रोल से कम नहीं है।
या I agree.
इनका एक ही काम है, Twitter सोशल मीडिया पर भाषा को, अभिसार को, Urmilesh को, रवीश को ट्रोल करें और उसके जरिए वो अपनी संस्था और भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र में अपने नंबर बनाएं। इनकी यह हकीकत है। आप जानते हैं यही वजह है कि मैं किसी पत्रकार के संस्था में भाषण देने नहीं जानता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं it's a hopeless situation, hopeless situation है बिल्कुल।
लेकिन अभिसार अभिसार मैं Urmilesh जी की बात से इसलिए सहमत नहीं हूं कि सारी यंग जेंट्री को आप इस खेमे में मत डालिए।
हम्म हम्म
ये हमें आ, समझना पड़ेगा कि सारी यंग जेंट्री इसमें नहीं है, यंग जेंट्री और बाकी लोग भी बहुत कोशिश कर रहे हैं और उनको वरिष्ठ पत्रकार जो जो लगातार लगातार दगाबाजी कर रहे हैं।
और उन्हें दिशा देने की जिम्मेदारी वरिष्ठ पत्रकारों की है जो पूरी तरह से फेल हुए हैं। बिल्कुल।
तो ये हमें समझना चाहिए कि आज की तारीख में जो पत्रकारिता बची भी हुई है, जो लोग जान को जोखिम में डाल के पत्रकार
हम्म
नहीं, वो वो अल्टरनेटिव मीडिया है, वो
पत्रकारिता कर रहे हैं,
हम्म हाँ
बाहर का मीडिया है, मेन स्ट्रीम का नहीं है।
नहीं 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 मुझे लगता नहीं नहीं वो कॉर्पोरेट मेन स्ट्रीम के
हाँ, ये बात भी सही है, ये बात भी सही कह रहे हैं।
वो सोशल वो सोशल
बजाय मुझे लगता है मेन स्ट्रीम नहीं मेन नहीं
Bhasha Bhasha, I think
प्लेटफॉर्म्स हैं, social media है।
digital platforms हैं, Digital platforms
let's be very clear about this.
No
हैं।
Bhasha नहीं नहीं Bhasha, let's be, एक मिनट एक मिनट एक मिनट Bhasha, let's be very clear about this.
no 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 TV Puram, no TV Puram.
आप जिन पत्रकारों की बात कर रहे हैं ना, वो पत्रकार आपको न्यूज़ क्लिक में पाए जाते हैं, ठीक है, वो पत्रकार आपको उन संस्थाओं में पाए जाते हैं जिनमें आज भी पत्रकारिता करने की एक, एक जज्बा है, जुनून है।
वो सब सोशल मीडिया एग्जैक्टली
मगर मुख्य धारा के न्यूज चैनल का हर पत्रकार इस बात को लेकर गौरवान्वित होता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें फॉलो करते हैं, वो धीरेन्द्र शास्त्री के सामने नतमस्तक होते हैं।
गायब। There are exceptions only in English newspapers, that's all. वो भी दो या तीन पेपर, इंडियन एक्सप्रेस हो सकता है, हिंदू हो सकता है, डेक्कन हो सकता है।
ठीक है, चलिए अब, अब हम रुख करते हैं अपने तीसरे मुद्दे का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुँचे थे बांदीपुर में और मुद्दुमलाई के टाइगर रिजर्व में, मगर जो ड्रामा हुआ है साहब, ऐसा लग रहा था कि कोई राजा साहब गए और बांदीपुर टाइगर रिजर्व में उन्हें टाइगर नहीं दिखा। उसको लेकर भाजपा प्रचार तंत्र मधुसूदन, जो कि ड्राइवर था प्रधानमंत्री का, उस पर कार्रवाई चाहते थे। ये लोकतंत्र है या मजाक बना रहे हैं आप साहब? और प्रधानमंत्री जिस तरह से अपने कपड़े बदल रहे थे, यानी कि प्रधानमंत्री का महिमा मंडन करने के लिए इन्होंने तमाम हदों को पार कर दिया है। भाषा, आप बताइए क्या है इस मुद्दे का पंच?
अभी साहब, मुझे तो बहुत ही मजा आ रहा था और मुझे मन कर रहा था कि मीडिया एक कैंपेन चलाए कि किस तरह से वह शेर जो मोदी जी को सामने नहीं आया, उनसे मुलाकात नहीं की, वह दरअसल देशद्रोही शेर है। मतलब अब बस खाली यही इंतजार करना बाकी है। इस तरह से हो सकता है कि वो लोग सुन रहे हों और अगली बार चलाना शुरू करें, क्योंकि इंतहा हो गई जिस तरह से, जिस तरह से एक के बाद एक ट्वीट और पूरी खबरें और उनके कपड़े और उनके पहनावे पे, अ, कवरेज थी, वह बता रहा था कि यह कहां पर है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि प्रधानमंत्री को खुद समझना पड़ेगा कि ये बात अब कहां बढ़ रही है। उनके अपने अंधभक्त तो चलिए पूरी तरह से उनके दिमाग पर एक पर्दा है, आँखों पर एक पर्दा है, नहीं देख पा रहे हैं, मगर प्रधानमंत्री को समझना पड़ेगा कि आपके महिमा मंडन में कितनी चीजों को रौंदा जा रहा है। बताइए साहब, ये मजाक किया जा रहा है कि टाइगर जिन्होंने प्रधानमंत्री को दर्शन नहीं दिए उस पर ईडी की रेड होगी, सीबीआई की रेड होगी, क्या मजाक बना दिया गया है। खैर, क्या है इस मुद्दे का पंच बताइए Urmilesh जी।
देखिए, ये जो महिमा मंडन विजिट है माननीय प्रधानमंत्री का, ये विचित्र, आपको याद होगा एक बार जिम कार्बेट में एक ऐसी घटना घटी थी, वो भी कश्मीर के दौरान, कश्मीर में कुछ बहुत बड़ी घटना, बहुत बड़ी दुर्घटना या जो भी कह लीजिए हुआ था। उस वक्त भी प्रधानमंत्री मोदी को जिस तरह से पेश वहां किया गया था, ऐसा लगता है कि जब कभी वो इस तरह के विजिट पे जाते हैं, कोई ना कोई योजना उसके पीछे रहती है, कोई ना कोई महिमा मंडन की बड़ी स्ट्रेटजी उसके पीछे होती है, तरह तरह के कपड़े, तरह तरह के करतब। तो मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री मोदी की जो छवि है वो जनता, लोगों के दिमागों में उसका निरंतर प्रक्षेपण होता रहे, ये इसके पीछे कहानी है।
भाषा, मैं इस लॉजिक को पलट देना चाहता हूं। मैं कहता हूं जनता ये चाहती होगी ना, शायद जनता को एक राजा चाहिए, चाहे चाहे जनता को एक बेनेवलेंट जो है एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जिसके मन में लोकतांत्रिक मूल्यों के लिए इज्जत नहीं है, छप्पन इंच का सीना घर में घुस के मारेंगे, चाहे वो लोकतांत्रिक मूल्यों की धज्जियां क्यों ना उड़ाया जाए। इसीलिए इन तमाम चीजों को बर्दाश्त किया जाता है, जनता शायद चाहती है।
क्योंकि देखिए क्योंकि देखिए जनता चाहती है कि नहीं, ये तो लाख टके का सवाल है। और अगर हम मीडिया के जरिए जाएं, क्योंकि मीडिया देखिए आज की तारीख में आप और Urmilesh जी और हम सब जिसे मीडिया कह रहे हैं, दरअसल वो मीडिया नहीं, वो अवधारणा बनाने की इंडस्ट्री है, वो परसेप्शन बनाने की इंडस्ट्री में तब्दील हो गया है, जिसका मुख्य मुख्य काम मोदी जी को बहुत नौजवान, और मुझे तो बहुत मजा आ रहा था देख के अभिसार, पूरा का पूरा कंपटीशन लग रहा था राहुल गांधी कि राहुल गांधी जैसे टी शर्ट पहनकर चल रहे थे भारत जोड़ो यात्रा में, शायद मोदी जी के दिल में और उनके भक्तों के दिल में बड़ी धसक रही होगी कि अरे हमारे मोदी जी इतने चार्मिंग नहीं दिखाई दे रहे थे।
हम्म
तो इसलिए देखिए पूरा का पूरा जो फुटेज काटा गया है, और हमें नहीं भूलना चाहिए अभी जो धारवाड़ में वो आईआईटी में गए थे, कितने करोड़ रुपए खर्च हुए, आ, करोड़ नौ करोड़ से अधिक, तकरीबन दस करोड़ के करीब का आरटीआई के जरिए गलती से ही निकल गया होगा।
नौ करोड़ रुपए खर्च किए गए उसमें, हम्म दस करोड़ के आसपास। हम्म हम्म
मेरा ये मानना है कि जनता चाहे ना चाहे, लेकिन यह चीज ऊपर से बैठाने की पूरी तैयारी है, हर टूल किट है कि आप एक राजशाही में हैं, एक मोनार्क है, वह मोनार्क जंगल में जाए अभिसार या फिर नई संसद में जाए, वह अकेला रहता है।
ठीक है, ठीक है, हाँ। हम्म हाँ।
बस बेचारा शेर जो देशद्रोही शेर है वही नहीं आया, बाकी सब कुछ तो आ ही गया था।
हाँ हाँ। पर आप जानते हैं Urmilesh जी, समानांतर तौर पर क्या हो रहा है? ये महिमा मंडन तो है जो कभी-कभी हास्यास्पद नहीं, अधिकतर टाइम हास्यास्पद हो जाता है, जनता उसे ना देखे एक अलग बात है, मगर समानांतर तौर पर जो विलिफिकेशन प्रोसेस चल रहा है, एक प्रक्रिया चल रही है कि आप विपक्ष के नेताओं को बदनाम करें, टारगेट करें, अश्लील बातें कहें, और न सिर्फ विपक्ष के नेता, जजेस तक को नहीं बख्शा जाता, चाहे वो जस्टिस जोसेफ हो, chief justice of India Chandrachud हो।
Chandrachud हो।
तो न सिर्फ यह चलता है प्रधानमंत्री का महिमा मंडन, मगर उसकी कीमत यह है कि चाहे नेता विपक्ष हो, चाहे सत्ता से पूछने वाला पत्रकार हो, चाहे सरकार को आईना दिखाने वाला जज हो, सब कीमत चुका रहे हैं इस न्यू इंडिया में।
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन जो आप लोग एक बहस कर रहे थे, मुझे बहुत महत्वपूर्ण बहस लगी कि आखिर ऐसे समाजों में, हमारे जैसे समाज में ये जो इमेज इस तरह से पेश की जा रही है, एक राजा की, एक राजा, लोकतंत्र का राजा, छप्पन इंच सीना वगैरह वगैरह जो आप कह रहे थे, ये क्यों कामयाब हो रही है?
हम्म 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 हम्म
इसके कामयाबी के पीछे मैं बताता हूं आपको जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है अभिसार, कि हमारा समाज डेमोक्रेसी में तो है कॉन्स्टिट्यूशनली, लेकिन डेमोक्रेटिक सोसाइटी नहीं है।
हम्म।
डेमोक्रेटिक नहीं होने की वजह से हम राजा खोज रहे हैं। आप देखिए दुनिया के बेहतरीन जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज हैं, जो बेहतरीन हैं, वहां पर एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर, एक ऐसा प्रेसिडेंट सबसे कामयाब माना जाता है जो लोगों के साथ कंधे में कंधा घिसटते हुए बाजार में दिख जाता है, कहीं सब्जी खरीदता हुआ या कहीं अपनी पत्नी के साथ किसी टूरिस्ट स्पॉट पे दिखाई दे जाता है।
हम्म। मगर विडंबना ये हमारे प्रधानमंत्री खुद को प्रधान सेवक कहते हैं, ये दोहरे मापदंड है, ठीक है, मगर आप राजा बनना चाहते हैं।
एग्जैक्टली, हाँ, लेकिन लेकिन वो जनता में कहीं नहीं, जनता में लेकिन वो कहीं नहीं जाना चाहते।
हाँ।
वो अपने लिए जंगल में भी चाहते हैं कि जिस दिन वो जाएं उस दिन सिर्फ वही दिखाई पड़े और कोई टूरिस्ट ना दिखाई पड़े। तो ये जो एक राजा का जो कंसेप्ट है, और वैसे भी आप RSS के पुराने लोगों से बात कीजिए, BJP के पुराने लोगों से बात कीजिए, वो हमेशा लोकतंत्र नहीं कहते, प्रजा कहते हैं, प्रजातंत्र।
आ, प्र, हाँ हाँ।
और वो प्रजा शब्द से इतना उनको प्रेम है क्योंकि राजा और प्रजा।
हम्म। तो उर्मिली भाषा
और देखिए अब तो अब तो अब तो राष्ट्र, हिंदू राष्ट्र की ही गुणगान चल भी रहा है ना।
हम्म
मैं खाली Urmilesh जी आपकी बात में एक चीज और जोड़ूंगी अभी सर, कि आप देखिए बाबा साहब ने जब संविधान सभा में भाषण दिया तो जो चिंता जताई थी वो आज दिखाई देती है। उन्होंने कहा कि पॉलिटिकल समानता हो रही है, एक व्यक्ति एक वोट, लेकिन जो आर्थिक और सामाजिक विषमता है, क्योंकि उसमें जो सामंती सोच है वह मौजूद रहेगी, और वह आज हमें 75 साल बाद जमीन पर दिखाई दे रही है कि एक राजशाही की तरफ भक्ति की बात कही थी।
हम्म। उन्होंने राजनीति में भक्ति की भी बात की की थी और बहुत ही ऐसा लग रहा था कि उन्होंने साल 2014 के बाद की स्थिति देख ली थी।
हाँ
आ, उनके शब्दों से ये बात जो है वो जाहिर हुई।
जी जी।
बिल्कुल।
और देखिए कि सारा का सारा प्रपंच इसी दिल्ली में करावल नगर में बैठक होती है 9 तारीख को, जहां पर बाकायदा कोई आदमी गिरफ्तार नहीं है, देश के संविधान की धज्जियां उड़ जाती हैं, कहते हैं कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, और यह पहला हिंदू राष्ट्र का पहला जिला होगा। सोचिए, जिस राजधानी में हम बैठे हैं, जहां संसद है, जहां संविधान है, जहां सुप्रीम कोर्ट है।
हम्म। ठीक है। हम्म हम्म
और देखिए एक लाइन में अपनी बात मैं कहता हूं, खत्म करता हूं कि चलते चलते हम लोगों ने अच्छा किया कि बाबा साहब को याद किया।
हम्म
कल कल उनकी जयंती है और और इस मौके पर मैं समझता हूं कि पॉलिटिकल एक थिंकर के रूप में he is the most, I mean वो वो आज के दौर के लिए भी बहुत रिलेवेंट एक फिलोसफर हैं, एक बहुत बड़े जरूरी राजनीतिक चिंतक हैं।
हम्म।
हम लोग सब उनके लिए श्रद्धांजलि अर्पित
बिल्कुल।
जी।
करते हैं, नमन करते हैं।
इसलिए इसलिए ये बात प्रधानमंत्री को भी याद दिलाने की जरूरत है कि आप बाबा साहब के सामने, महात्मा गांधी के सामने शीश झुकाते हैं। आप ये भी जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय तौर पर आपका जो कॉलिंग कार्ड है वो ये कि आप गांधी के देश से आते हैं, अंतर्राष्ट्रीय जमीन के में भी आप गांधी के सामने सिर झुकाते हैं। आप जानते हैं कि जब तक ये दो आइकन्स आपके साथ नहीं है, आप उस मजबूती से अपनी बात नहीं कह सकते। मगर आपको यह भी समझना पड़ेगा कि उनकी शिक्षा पर अमल करना जरूरी है, क्योंकि अगर आप अमल करते तो ये सब नहीं होता जो हमने बांदीपुर में देखा था। बहुत बहुत शुक्रिया आपका भाषा और Urmilesh. India ki Baat में बस इतना ही। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।